इस वीडियो में हम फिनॉल की थर्ड केमिकल रिएक्शन के बारे में पढ़ेंगे, रीमर टीमर रिएक्शन। इसके पहले हमने दो केमिकल रिएक्शन पढ़ रही है, acetylation and carboxylation. Reimer Tiemann reaction important reaction होती है और एग्जाम में भी आती है। रीमर टीमर रिएक्शन में फिनॉल को क्लोरोफॉर्म तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन के साथ जब हीट किया जाता है, रिएक्ट किया जाता है, तब ऑर्थोहाइड्रोक्सीबेंजल्डिहाइड तथा पैरा हाइड्रोक्सीबेंजल्डिहाइड का फॉर्मेशन होता है। जो ऑर्थोहाइड्रोक्सीबेंजल्डिहाइड है वो मेन प्रोडक्ट होता है और स्टेबल प्रोडक्ट होता है। स्टेबल इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पर जो OH ग्रुप का हाइड्रोजन है ये इस CHO aldehyde group के ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग का फॉर्मेशन करता है, इसलिए ये जो ऑर्थोहाइड्रोक्सीबेंजल्डिहाइड है ये स्टेबल होता है और पैरा हाइड्रोक्सीबेंजल्डिहाइड में इस टाइप से कोई सा भी हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनता है, इसलिए पैरा हाइड्रोक्सीबेंजल्डिहाइड कम स्टेबल होता है। यहाँ पर फिनॉल लिया है, इसके रिएक्शन करवा रहे हैं क्लोरोफॉर्म के साथ। तो यहाँ पर ये जो ऑर्थो पोजीशन होती है यहाँ पर जुड़ा होता है हाइड्रोजन। ये जो हाइड्रोजन है ये यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करके जब बाहर निकलता है तो यहाँ का जो हाइड्रोजन निकलेगा और यहाँ से आ जाएगा सी एच और यहाँ से आ जाएगा ओ। इस टाइप से जो सी एच ओ रहेगा, एल्डिहाइड ग्रुप रहेगा, वो ऑर्थो पोजीशन पे जुड़ जाएगा और ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजाल्डिहाइड का फॉर्मेशन होगा, या फिर पैरा पोजीशन पर जुड़ जाएगा और पैरा हाइड्रोक्सी बेंजाल्डिहाइड का फॉर्मेशन होगा। अब इसके साथ यहाँ पर एक सोडियम बाकी है, यहाँ का एक हाइड्रोजन, यहाँ के तीन क्लोरीन तथा यहाँ का एक हाइड्रोजन। इस टाइप से यहाँ पर एक NaCl तथा टू HCl के मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएंगे। यहाँ पर फिनॉल की रिएक्शन हम कार्बन टेट्राक्लोराइड के साथ तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन के साथ भी करवा सकते हैं। इस रिएक्शन में जब कार्बन टेट्राक्लोराइड के साथ करवाते हैं तो यहाँ पर ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड का तथा पैरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड का फॉर्मेशन होता है। सेम रिएक्शन होती है, यहाँ पर भी ऑर्थो पोजीशन पर कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़ जाता है या फिर पैरा पोजीशन पर कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़ता है और ऑर्थो या पैरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड का फॉर्मेशन होता है। आगे हम जो हमने क्लोरोफॉर्म के साथ जो रिएक्शन करवाई थी उसके मैकेनिज्म देखेंगे। यहाँ पर जो क्लोरोफॉर्म होता है उसकी रिएक्शन होती है NaOH के साथ सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ। तो यहाँ पर जो क्लोरोफॉर्म में कार्बन से हाइड्रोजन जुड़ा है, ये जो कार्बन होता है इससे तीन क्लोरीन एटम जुड़े होते हैं जो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होते हैं। जो भी हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट्स होते हैं वो बॉन्ड्स के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करते हैं। जैसे ही इस कार्बन के पास से इधर इलेक्ट्रॉन अट्रैक्ट करेंगे, इसके पास कार्बन की डेंसिटी कम होगी। जैसे ही यहाँ पर डेंसिटी कम होगी, ये जो हाइड्रोजन रहेगा ये यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करके बाहर निकलेगा। अब यहाँ पर इसकी रिएक्शन इस NaOH के साथ करवा रहे हैं तो जो NaOH का जो OH है वो इस हाइड्रोजन को अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, मीन्स एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, और यहाँ पर ये हाइड्रोजन के पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती जा रही है, क्योंकि यहाँ पर ये इलेक्ट्-, ये जो क्लोरीन एटम है ये इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहे हैं, तो कार्बन के पास इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम हो रही है, तो इधर के इलेक्ट्रॉन भी अट्रैक्ट हो रहे हैं, तो हाइड्रोजन के, के पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो रही है, OH के पास एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है, तो ये इसको अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। तो ये H, ये OH, H2O के फॉर्म में यहाँ बाहर निकल जाएंगे और यहाँ पर बचेगा इस कार्बन के पास लोन पेयर बचेगा और निगेटिव चार्ज बचेगा। ये हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट करके गया है, इसलिए इसके ऊपर निगेटिव चार्ज आ जाएगा। आगे ये जो कार्बन रहेगा इसके साथ तीन क्लोरीन एटम जुड़े हैं। अब यहाँ पर ये जो कार्बन रहेगा इसके पास इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी ज्यादा रहेगी, तो यहाँ पर ये जो क्लोरीन रहेगा ये हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है, तो ये अपने, अ, इलेक्ट्रॉन्स को अपने साथ लेकर सी एल नेगेटिव के फॉर्म में बाहर निकल जाएगा। जैसे यहाँ सी एल नेगेटिव के फॉर्म में ये बाहर निकलेगा तो यहाँ पर सी सी एल टू का फॉर्मेशन होगा, यहाँ पर डाइक्लोरोकार्बिन का फॉर्मेशन होगा। अब आगे जो फिनॉक्साइड आयन है उसकी रिएक्शन होती है, वो रिएक्ट करता है डाइक्लोरोकार्बिन, ये दोनों आपस में रिएक्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो फिनॉक्साइड आयन में जो ऑक्सीजन एटम होता है जिसके पास तीन लोन पेयर होते हैं और एक नेगेटिव चार्ज होता है, यहाँ पर दो लोन पेयर होते हैं और एक नेगेटिव चार्ज के फॉर्म में रहता है। तो यहाँ पर ये जो नेगेटिव चार्ज है ये, अ, इस कार्बन के साथ डबल बॉन्ड फॉर्मेशन के लिए, उम, आता है, और यहाँ पर ये जो बॉन्ड है जैसे ही यहाँ पर ये इधर, उम, डबल बॉन्ड बनेगा तो पहले इसको ब्रेक होना पड़ेगा। ये जब बॉन्ड ब्रेक होगा तो इन दोनों कार्बन के पास वैलेंसी आएगी। यहाँ पर जैसे ही वैलेंसी आएगी ये नेगेटिव चार्ज इसके साथ यहाँ पर बॉन्डिंग बना लेगा, तो यहाँ पर डबल बॉन्ड बन जाएगा। अब जैसे ये बॉन्ड ब्रेक हुआ था, ये जो पोजीशन रहेगी कार्बन की, ये जो पोजीशन रहेगी यहाँ पर जो डाइक्लोरोकार्बिन है वो अटैक करेगा। इस कार्बन के साथ अटैक करके ये जो डाइक्लोरोकार्बिन है इस पोजीशन पर, ऑर्थो पोजीशन पर जुड़ जाएगा, और यहाँ पहले से हाइड्रोजन जुड़ा है, तो इस टाइप की स्ट्रक्चर बनेगी। आगे ये जो बेंजीन रिंग है इसकी एरोमेटिसिटी अभी यहाँ पर कंप्लीट नहीं है, क्योंकि यहाँ पर केवल दो ही डबल बॉन्ड है, लेकिन एरोमेटिसिटी तब आती है जब यहाँ पर तीनों अल्टरनेट डबल बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं। अब यहाँ पर एरोमेटिसिटी फिर से लाने के लिए ये जो हाइड्रोजन है ये यहाँ से बॉन्ड ब्रेक करके बाहर निकलेगा। जैसे ही यहाँ से हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक करके बाहर निकलेगा तो इस कार्बन के पास फिर से वैलेंसी आ जाएगी। अब यहाँ पर इस कार्बन के पास वैलेंसी आ जाएगी तो ये जो ये जो डबल बॉन्ड रहेगा उसमें से एक बॉन्ड फिर से ब्रेक होगा। जैसे ही यहाँ से एक बॉन्ड ब्रेक होगा इसके पास भी वैलेंसी आ जाएगी। अब यहाँ से एक बॉन्ड ब्रेक हुआ है तो इस कार्बन के ऊपर फिर से नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। अब जैसे ही यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आया, यहाँ का बॉन्ड ब्रेक हुआ तो ये दोनों यहाँ पर बना लेंगे बॉन्ड। इस प्रकार ये जो एरो बेंजीन रिंग है उसकी एरोमेटिसिटी फिर से आ जाएगी, मीन्स यहाँ फिर से अल्टरनेट डबल बॉन्ड प्रेजेंट हो जाएंगे। अब ये जो यहाँ से हाइड्रोजन निकला था, ये जो कार्बन है इसके पास वैलेंसी होती है, तो ये जो हाइड्रोजन यहाँ से निकला है वो बॉन्ड बना लेगा इस कार्बन के साथ, तो यहाँ पर हो जाएगा C H C L two और इस ऑक्सीजन के ऊपर रहेगा नेगेटिव चार्ज।
आगे ये जो कंपाउंड है, फिर से यहाँ पर NaOH आएगा। NaOH की रिएक्शन होगी तो यहाँ पर जो NaOH का जो OH ग्रुप है, वो रिएक्ट करेगा, वो जो OH रहेगा, वो जुड़ेगा इस कार्बन के साथ। जैसे ये जो OH रहेगा, इस कार्बन से जुड़ेगा तो यहाँ का जो क्लोरीन है, वो अपने इलेक्ट्रॉन्स को अपने साथ लेकर Cl negative के फॉर्म में बाहर निकल जाएगा। यहाँ पर जो NaOH था, उसका सोडियम आया था, यहाँ से क्लोरीन निकला था तो ये NaCl के फॉर्म में ये बाहर निकल रहे हैं और जो इसका OH था, वो जुड़ जाएगा इस कार्बन के साथ। तो यहाँ पर हो जाएगा सी एच सी एल और यहाँ पर जुड़ गया है OH ये कंपाउंड बन जाएगा। आगे के स्टेप में फिर से एक NaOH आएगा। तो NaOH का जो OH हाइड्रोक्सिल ग्रुप होगा, वो फिर से इस कंपाउंड के साथ रिएक्ट करेगा। अब यहाँ पर ये जो क्लोरीन है, ये फिर से अपने इलेक्ट्रॉन्स को अपने साथ लेकर Cl negative के फॉर्म में या फिर इस एन एस Na के साथ रिएक्शन करके NaCl के फॉर्म में ये बाहर निकल जाएगा और जो OH आएगा, वो इस हाइड्रोजन को अपने साथ अपनी तरफ़ अट्रैक्ट करेगा और H2O के फॉर्म में ये फिर से बाहर निकल जाएगा। अब यहाँ पर Cl भी निकल चुका है, हाइड्रोजन भी निकल चुका है तो यहाँ पर केवल बचेगा CHO, aldehyde group बचेगा तो यहाँ पर रिंग के साथ ऑर्थो पोजीशन पर जुड़ा रहेगा CHO और यहाँ पर ऑक्सीजन के ऊपर रहेगा नेगेटिव चार्ज। अब आगे रिएक्शन होगी, एसिडिफिकेशन की रिएक्शन होगी, मींस H plus आकर जुड़ेगा, वो जो H plus रहेगा वो जुड़ेगा इस ऑक्सीजन के पास, क्योंकि यहाँ पर वैलेंसी रहती है, तो यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ पास जुड़ जाएगा H, OH हो जाएगा, ऑर्थो पोजीशन पर जुड़ जाएगा CHO। इस टाइप से फॉर्मेशन होगा ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजाल्डिहाइड का।